हेलो एवरीवन, मैं विश्वजीत सिंह आप सभी का The E Nub पर स्वागत करता हूं। दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर में हम MA History MHI 06 का जून 2022 के क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करने वाले हैं। क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करने से पहले हम थोड़े से अपने बुक के बारे में जानते हैं। ये हमारे MA History का MHI 06 book का नाम है और इस बुक के अंदर में जो ऑलमोस्ट जो टॉपिक्स आपको मिलेंगे वो सोशल स्ट्रक्चर के ऊपर बेस्ड मिलेंगे। पूरे बुक के अंदर में हम यही पढ़ने वाले हैं कि समय के साथ में, युगों के साथ में जो चेंजेस हो रहा है थ्रू द एजेस, किस तरह से सोशल स्ट्रक्चर के अंदर में बदलाव आ रहा है, समाज की संरचनाओं के अंदर में बदलाव आ रहा है, उसके बारे में पढ़ने वाले हैं। तो टॉपिक्स जो है ऑलमोस्ट आप ये कह सकते हो कि आपकी सोसाइटी से रेलिवेंट है, ठीक है। आप इजीली कनेक्ट कर पाओगे अपनी सोसाइटी से कि किस तरह से चेंजेस हुई समय के साथ में, उसके बारे में पढ़ पाओगे। चलिए आज का हम वीडियो स्टार्ट करते हैं, इस क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करते हैं और समझते हैं कि क्या है इस क्वेश्चन पेपर के अंदर में। हर क्वेश्चन पेपर की तरह इस क्वेश्चन पेपर को भी सॉल्व करने के लिए आपको जो टाइम मिलता है वो तीन घंटे का मिलता है और सौ नंबर का पेपर रहता है। आपको सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो आपको हमेशा अपने माइंड में सेट करके चलना है और उसके हिसाब से ही क्वेश्चन पेपर को अटेम्प्ट करना है, क्या रहता है कि हमें हर एक क्वेश्चन के लिए वर्ड लिमिट मिलती है पाँच सौ वर्ड का। ये हमेशा आपको अपने माइंड में रखना है। किसी भी क्वेश्चन पेपर को जब हम सॉल्व करते हैं, किसी भी क्वेश्चन को जब हम अटेम्प्ट करते हैं, तो ये चीज़ हमारे माइंड में रहनी चाहिए कि पाँच सौ वर्ड में लिखना है तो उसके हिसाब से हम स्टडी करें और सॉल्व करने से पहले और सॉल्व करने के दौरान ये चीज़ें हमेशा हमारे माइंड में रहनी चाहिए। अगर पहले की बात करो तो आप जब स्टडी कर रहे हो तो उसके हिसाब से स्टडी करो। अगर आपने ऑलमोस्ट सात सौ आठ सौ वर्ड पढ़ा ना, तब जाकर आप तीन सौ वर्ड लिख पाओगे Exam के अंदर में, ये कंफर्म है। तो आपको पाँच सौ वर्ड का अगर आंसर लिखना है तो ऑलमोस्ट आपको बारह सौ पंद्रह सौ वर्ड तैयारी करनी पड़ेगी, तब जाकर आप पाँच सौ वर्ड लिख पाओगे Exam के अंदर में, ठीक है। तो वो बहुत ज़रूरी चीज़ है कि आपको पाँच सौ वर्ड के लिए प्रिपरेशन होना चाहिए, ठीक है। चलिए हम आगे बढ़ते हैं और सबसे पहले अपने पहले क्वेश्चन को अटेम्प्ट करते हैं। जो हमारा पहला क्वेश्चन है दोस्तों, यहाँ पे देखोगे तो हमारा पहला क्वेश्चन कहता है कि प्रारंभिक खाद्य उत्पादन समाजों से संबंधित पुरातात्विक साक्ष्यों का उल्लेख कीजिए। अब देखो, जो स्टार्टिंग में खाद्य उत्पादन क्या मतलब जो खाने का पैदावार कर रहे थे, खाद्य मतलब खाना होता है, ठीक है, तो उसका पैदावार कर रहे थे, उसके संबंधित जो पुरातात्विक साक्ष्य हैं जिसके लिए हमें कोई प्रमाण मिले हैं उसके बारे में बताना है, ठीक है, उसका उल्लेख करना है। साथ साथ ही मैं इस क्वेश्चन के अंदर में कुछ क्वेश्चन और भी हैं जिसके अंदर मैं कहता है प्रारंभिक खाद्य उत्पादक समाजों की संरचनाओं कैसी थी, इसके बारे में भी बताना है। देखो सबसे पहले खाद्य पदार्थ किस प्रकार के मिले, उसके पुरातात्विक जो स्रोत हैं उसके बारे में हमें जिक्र करना, उसका उल्लेख करना, उसकी चर्चा करनी है। दूसरी चीज़ यहाँ पे क्वेश्चन में आता है कि खाद्य उत्पादन का जो समाज की संरचना किस प्रकार की थी, जो खाद्य उत्पादन करते थे उन समाज की संरचना किस प्रकार की थी, इसके बारे में भी हम यहाँ पे बात करेंगे, ठीक है। तो ये दो चीज़ें रहता है। तो सबसे पहले हम ना जो पहला क्वेश्चन है उसके बारे में बात करें तो प्रारंभिक खाद्य उत्पादन समाज की जब आप बात करोगे, प्रारंभिक मतलब क्या, जब मानव का जन्म हुआ, स्टार्टिंग की बात कर रहा हूँ एकदम पहला वाला, तो जिस समय मानव का उद्भव हुआ उस समय पर मानव जो खाद्य उत्पादन की ओर उतना अग्रसर नहीं था, वो नॉर्मली किस चीज़ पे डिपेंड था, तो शिकार पे डिपेंड था, ठीक है। वो क्या करता था, शिकार करता था, संग्रहण करता था, ठीक है, संग्रहण करता था। साथ साथ में क्या करता था, रसद करता था। रसद क्या होता है कि जो बड़े जानवरों का मरा हुआ था उसको खुरच खुरच के खाना रसद कहता था, करता था।
साथ साथ में मछलियों पे जो मछलियाँ होती थी उस पर डिपेंड रहता था। तो इस तरह से वो अपना जीवन व्यापन कर रहा था। समय के साथ में धीरे धीरे परिवर्तन होता है, फिर परिवर्तन के साथ में वो क्या करने लगता है, पशुपालन की ओर बढ़ता है, और पशुपालन के साथ साथ में फिर आगे चल के समय के साथ में कृषि की ओर वहाँ पे अग्रसर होता है और कृषि करना स्टार्ट करता है। ठीक है, तो किस तरह से समय में परिवर्तन आता है, किस तरह से वो आगे बढ़ता है, यहाँ पर हम इसके बारे में डिफाइन करेंगे। साथ साथ में हम ये बताएंगे कि नॉर्मली देखो वो एक ह्यूमन का नेचर क्या था कि वो 20 से 25 लोगों के गुटों में रहता था, शिकार करने के लिए भी गुटों में जाता था। स्टार्टिंग में वो छोटे जानवरों का शिकार करता था, बड़े जानवर का शिकार नहीं करता था। जो औजार उपयोग करता था तो बड़े पत्थरों का औजार उपयोग करता था। समय के साथ में भी उसमें परिवर्तन आया। ठीक है, फिर जब हम बात करते हैं कांस्य युगीन सभ्यता आती है, लोह युगीन सभ्यता आती है, तो उसके अंदर में औजारों के अंदर में बहुत ज़्यादा परिवर्तन आता है, उसका इम्पैक्ट उनके डेली लाइफ पे भी देखने के लिए मिलता है। ठीक है, ये सारी चीज़ें बताओगे आप में। उसके साथ साथ में यहाँ पे बताओगे महिलाओं की भूमिका भी खाद्य उत्पादन समाज के अंदर में महत्वपूर्ण थी। क्या महत्वपूर्ण थी महिलाओं की भूमिका? तो महिलाएं भी क्या करती थी, जंगली पेड़ पौधों को आहार के रूप में मतलब संग्रहण करती थी, जाती थी जंगलों से इकट्ठा करके लाती थी। शिकार और संग्रहण का काम प्रमुख कार्य महिलाओं के हाथ में होता था। ठीक है, जैसे शिकार करने के लिए आदमी गए हैं तो जो संग्रहण और रसद वसद का कार्य होता था, मछली का पकड़ने का कार्य होता था, वो महिलाओं के द्वारा किया जाता था। ठीक है, इस तरीके से आप पहला वाला जो पुरातात्विक साक्ष्य का है वो आप यहाँ पे बता देते हो। दूसरा क्वेश्चन इसके अंदर में आता है कि प्रारंभिक खाद्य उत्पादक समाज की संरचना किस प्रकार की थी। अब देखो यहाँ पे आप जब बात करोगे ना कि स्टार्टिंग के जो खाद्य उत्पादक समाज था उसकी संरचना किस तरह थी, तो यहाँ पे कई सारे जगहों के नाम आते हैं। ठीक है, फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे मेहरगढ़ के बारे में बात करते हैं, कश्मीर के बारे में बात करते हैं। ठीक है, तो इस तरह करके कई सारे जगह हैं। मेहरगढ़ की हम बात करें तो मेहरगढ़ क्या है, एक नवपाषाण युगीन एक स्थल है। ठीक है, जो पाकिस्तान आज के समय में पाकिस्तान और बलूचिस्तान के मेहरगढ़ में पड़ता है, मेहर वहाँ पे पड़ता है। ठीक है, बलूचिस्तान के रोटी का टोकरी के तौर पे भी इसको जाना जाता है कि रोटी का टोकरी है ये। ठीक है, उपजाऊ उप रो, रोटी का टोकरी टोकरी से क्यों कहा जाता है, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा उपजाऊ भूमि है, यहाँ पे बहुत ज़्यादा मात्रा में उपजाऊ, यहाँ से मतलब खाद्य पदार्थ उगता है, जिसके कारण से रोटी की टोकरी कहते हैं, जिसके अंदर में एक टोकरी जिसके अंदर में बहुत सारी रोटी है, खाद्य पदार्थ है। ठीक है, इसके कारण से इसको रोटी की टोकरी भी बोला जाता है। उपजाऊ जो भूमि है वो क, मतलब क, मैं पूरे मैदान उपजाऊ भूमि से भरी हुई है। ठीक है, उत्तरी पश्चिमी घाटी के सिंधु मैदानों तक इसको जोड़ने वाले मार्ग के तौर पे भी इसको जाना जाता है। ठीक है, तो ये मेहरगढ़ जो खाद्य उत्पादक संबंधित समाज को दिखाता है कि किस प्रकार से लोग वहाँ पे रहते होंगे। एक तो, तो उसका स्ट्रक्चर मैंने बताया, ज्योग्राफिकल कंडीशन किस प्रकार की है। अब यहाँ पे हम बात करते हैं उसके लोगों के बारे में, सामाजिक संरचनाओं के बारे में। तो यहाँ पे निवास के प्रारंभ में मिट्टी की ईंटों का उपयोग किया जाता था। किस प्रकार से लोग रहते थे, तो मिट्टी के ईंटों को बनाकर रहते थे। हड्डी और पत्थर के औजारों को बनाने का साक्ष्य मिलता है। समाधानों में मृतकों के दफनाने का साक्ष्य मिलता है। जो समाधान होते थे, जो शवदाह होते थे, उसके अंदर में मृतकों को दफनाया जाता था, साथ में उनकी बेशकीमती चीज़ें भी उसमें दी जाती थी।
पौधे और पशुओं को पालतू बनाने का साक्ष्य मिलता है। पौधे, आप बोलोगे पौधे को कैसे पालतू बना रहे हैं, मतलब वो पहचान पा रहे थे कि किस तरह के पौधे हैं, किस तरह का उपयोग कर सकते हैं, आसपास में कौन से पौधे लगा सकते हैं, तो इस तरह के चीज़ें भी वहाँ पे प्रमाण मिलते हैं। पशुओं को पालतू बना रहे थे, पौधे को सिलेक्शन करते हैं जहाँ पे संग्रहण के लिए, यूज़ करने के लिए आगे कभी वो काम कर सकते हैं। ठीक है, पौधे के अवशेषों को विशेषकर ईंटों के छापने के रूप में किया जाता था। ईंटों के ऊपर में जो अलग अलग तरह के छपाई की जाती थी उसमें पौधे का उपयोग किया जाता था, उसके अवशेषों का उपयोग किया जाता था डिजाइन के लिए, एक तरह से आप ये कह सकते हो, जिसके जले हुए नमूने भी प्राप्त होते हैं। मृत भांड सहित नवपाषाण काल के आधे से अधिक जान ज, मतलब जंगली जानवर थे। ठीक है, जानवर जंगली थे। मृत मतलब नवपाषाण के अंदर में जितने भी हमें जानवरों के साक्ष्य मिलते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा जानवर जो थे जंगली जानवर के तौर पे जाने गए। तो ये भी यहाँ पे हमें प्रूफ होता है कि चलो उस टाइम पीरियड में एक पशुपालन व्यवस्था स्टार्ट नहीं हुई होगी, या हुई भी होगी तो बहुत कम मात्रा में रही होगी, धीरे धीरे उसकी तौर जो व्यक्ति थे वो अग्रसर हो रहा होगा। ठीक है, तो ये समझ में आता है। पहला क्वेश्चन यहाँ पे एंड होता है। पहला क्वेश्चन के अंदर में दो क्वेश्चन बनकर आते हैं, जिसमें पहले वाले क्वेश्चन के अंदर में तो हम बताते हैं खाद्य उत्पादक समाज, जो जहाँ पे खाना उत्पाद कर रहा है जो समाज, उसका पुरातात्विक साक्ष्य क्या है उसके बारे में हम डिस्कशन करते हैं कि किस प्रकार के साक्ष्य मिले हैं। दूसरा रहता है कि खाद्य उत्पादक समाज की संरचना किस प्रकार के, किस तरह से वो बना है, उसके बारे में डिस्कस करते हैं। यहाँ तो मैंने सिर्फ मेहरगढ़ के बारे में बताया, आप कश्मीर के बारे में बता सकते हो और भी दो तीन जगह है उनके बारे में बता सकते हो। आपके बुक में बहुत अच्छे से डिफाइन कर रखा है, तो आप वहाँ से एक बार ज़रूर देखें, जिससे आपको बहुत अच्छे से समझ में आने वाला है। और फिर भी अगर समझ में ना आए तो मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि The E Nub के ऊपर में बहुत सारी MHI 06 की वीडियोस ऑलमोस्ट डली हुई है। चैप्टर्स तो मैंने ज़्यादा करवाया नहीं है, बट आप एक वीडियो ज़रूर देखिए लास्ट फाइव ईयर वाली, जिससे आपका जो क्वेश्चन पेपर है वो मतलब लास्ट पाँच साल के क्वेश्चन पेपर को देखने के बाद आपका जो syllabus है ऑलमोस्ट आप कह सकते हो कि आपके अंदर में कॉन्फिडेंस आएगा कि हाँ you can do it, you can solve your question paper easily, you can attempt your exam easily. ठीक है, एक कॉन्फिडेंस आपका बिल्ट हो जाएगा अगर आप उसको देखते हो तो। ठीक है, एक बार देख कर देखो, अच्छा लगेगा। और जैसा भी रिस्पॉन्स हो कमेंट करके बताना क्या आपको समझ में आ रहा है, क्या नहीं समझ में आ रहा है, कहाँ पर कमी है, वो जरूर कमेंट करना। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। हमारा सेकंड क्वेश्चन कहता है कि वैदिक काल में वर्ण व्यवस्था की भूमिका की चर्चा कीजिए। अब वैदिक काल के अंदर में वर्ण व्यवस्था किस प्रकार का था, इसके बारे में यहाँ पे डिस्कशन करना है। अब देखो, सबसे पहले जब हम बात करते हैं वर्ण व्यवस्था का, तो वर्ण व्यवस्था के अंदर में वैदिक काल को हम सबसे पहले समझते हैं। तो वर्ण व्यवस्था के अंदर में चार वर्ण थे, जिसमें हम सबसे पहले आते हैं ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र, ये चार वर्ण थे। इसके अलावा भी कुछ वर्ण थे जिनको समाज से बाहर रखा गया था, ये वर्ण व्यवस्था था। तो वैदिक काल के अगर हम वर्ण व्यवस्था की बात करते हैं तो नॉर्मली इसके अंदर में दिखाया जाता है कि किस प्रकार से जो कार्य था, कार्य के आधार पर वर्णों का विभाजन किया गया था। ठीक है, एक व्यक्ति का कार्य, किस प्रकार का कार्य वो करता था, किस प्रकार का उसके अंदर में शक्ति थी, उसके हिसाब से उसके वर्ण को बांटा गया था। ठीक है, तो यहाँ पे सबसे पहले ना अलग-अलग आधार के बारे में बात करते हैं। जैसे ऋग्वेद के आधार पर कहा जाता है कि आर्य और दास वर्गों में विभेद करना पड़ा। ठीक है, आर्य जो थे वो मेन लीड करने वाले थे और उनके व्यवस्था के लिए, उनकी देखभाल के लिए दासों को नियुक्ति की जाती थी। ठीक है, तो किस प्रकार से आर्य और दास थे। ठीक है, आर्य और दास के लिए ये भी उल्लेख मिलता है कि ऋग्वेद काल के अंदर में विशेष खंडों के अंदर में उल्लेख मिलता है, एक दोनों शब्दों का जन दूसरे शब्द में विष था। मतलब एक शब्द ये कह सकते हैं कि एक शब्द अपने आप को दिखाता है कि मैं जन हूँ, लोग हूँ, आम जनता हूँ, पावर हूँ, और दूसरे शब्द के अंदर में दिखाता है कि वो जहर है, विष है। इस तरीके से दास जो व्यवस्था थी वहाँ से स्टार्ट होती है। इस तरह से यहाँ पे ये भी आप देख सकते हो। दूसरा चीज़ यहाँ पे ये दिखाया जाता है कि किस तरह से कर्मकांड, कर्मकांड क्या होता है कि कौन व्यक्ति को, कौन सा व्यक्ति किस तरह का कार्य कर रहा है, कौन सा व्यक्ति किस तरह के कार्य में लगा हुआ है, कर्मकांड क्या है, उसके आधार पर भी उसका वर्ण व्यवस्था या जात वर्ण व्यवस्था का चुनाव किया गया। ठीक है, तो यहाँ पे नॉर्मली चार वर्ण व्यवस्था आते थे, जिसमें आता है सबसे ऊपर में ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, वैश्य और शूद्र। ये चार वर्ण व्यवस्था थी, जिसके अंदर में अगर ह्यूमन बॉडी के अनुसार देखोगे तो सबसे ऊपर मस्तिष्क जो था ब्राह्मण के लिए नियुक्त किया गया कि ये मस्तिष्क जो है ब्राह्मण को डिनोट करता है। जो चेस्ट था, कंधा था, छाती था, उसको नियुक्त किया गया कि ये क्षत्रिय के लिए नियुक्त करता है। जो वहीं पर थाई था, जो जांग था, जंघा था, उसको वैश्य के लिए नियुक्त किया गया, क्योंकि जितने व्यापार किए जाते तो बैठकर उस पर किए जाते थे, जिसके कारण से जंघा को माना गया। और जो क्षुद्र था उसके लिए सबसे निचला पैर का हिस्सा माना गया कि ये वाला हिस्सा क्षुद्र का रहेगा। ठीक है, तो इस तरह से वर्ण व्यवस्था यहाँ पे देखने के लिए मिलती है हमें। ठीक है, और सबके कार्य भी अलग थे। जितने भी शिक्षा का कार्य था, जितना भी पूजा पाठ शिक्षा का कार्य था, वो ब्राह्मण के हाथ में आता है। वहीं पे हम कर एकत्र करना, कर को इकट्ठा करना, न्याय करना, लोगों की रक्षा करना, इस तरह के जो कार्य थे वो क्षत्रिय के हाथ में आ जाते हैं। आर्थिक स्थिति को मेंटेन करना, ठीक है, सारी चीज़ें उसमें आ जाते हैं। पर वहीं पर आप जब बात करते हो वैश्य की, तो वैश्य का क्या काम था, तो भाई व्यापार करना, आर्थिक स्थिति को संभालना, किस तरह की ज़रूरतें हैं उसको देखना, तो ये सारी चीज़ें वैश्य के हाथ में आती थी। और शूद्र का क्या काम था कि वो तीनों वर्णों का, जो अपने सुपर के तीनों वर्ण है, सुपीरियर वर्ण है, उनकी सेवा करना, वहाँ पे ये तीनों चीज़ें देखती हैं। बट समय के शुरुआत में जब हम बात करते हैं वैदिक काल के अंदर में वर्ण व्यवस्था का, तो उसमें क्या होता था कि अगर एक क्षुद्र का बच्चा पैदा हुआ और वो बहुत ज़्यादा काबिल है तो उसका ऑटोमेटिक जो है वो अपने आप वर्ण चेंज हो सकता था। इस तरह की व्यवस्था बनाने की कोशिश की गई थी, बट समय के साथ में उसके अंदर में कहीं ना कहीं कमियां थी और धीरे धीरे वो चेंज होता चला गया। स्वरूप इसका ये बन गया कि अगर बाप आपका ये है तो आपको भी यही बनना पड़ेगा। ठीक है, आपकी फैमिली जो करते आ रही है आपको भी यही करना पड़ेगा। तो मतलब इस तरह से चीज़ें चलने लगी। ठीक है, समझ में आता है। तो यहाँ पे आप पितृसत्तात्मक ढांचे के बारे में बता सकते हो, अपने कर्मकांड, मंत्र, कर्मकांड, इनके बारे में भी बता सकते हो कि किस प्रकार से चल रहा था, पूरा आप यहाँ पे डिफाइन कर सकते हो। ठीक है, तीसरे क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तीसरा क्वेश्चन हमारा कहता है कि छठी शताब्दी बीसी में चौ मतलब छठी शताब्दी से लेकर चौथी शताब्दी का जो पूरा टाइम पीरियड है उसके अंदर के अंदर मध्य श्रेणी संरचना और इसके कार्य के संक्षिप्त विवरण कीजिए, इसके बारे में आ जाता है। श्रेणियों के बारे में कि किस प्रकार से बटे हुए थे, किस प्रकार से ये चीज़ें चल रही थी, इसके बारे में आता है। अब देखो श्रेणी यहाँ पर क्वेश्चन के अंदर में यहाँ पे श्रेणी पूछा गया है, ठीक है, कि श्रेणी संरचना किस प्रकार की थी। कहने मतलब क्या, छठी छठा छठी से पूर्व से लेकर चौथी ईसा तक ना जो भी टाइम पीरियड है उसके अंदर में श्रेणियों की संरचना किस प्रकार की थी। अगर आपने बुक को नहीं पढ़ रखा है तो इस क्वेश्चन को समझ नहीं पाओगे, सॉल्व नहीं कर पाओगे। रीजन क्या है, यहाँ पे श्रेणी का मतलब ये नहीं है कि किस तरह की व्यवस्था, यहाँ पे श्रेणी का मतलब क्या है, गिल्ड पद्धति से है, गिल्ड उदय से है। गिल्ड क्या होता है, एक तरह का ऐसी व्यवस्था जिसके अंदर में अलग अलग व्यक्तियों को अलग अलग जगहों पर रखा गया। जैसे शिल्पकार, बढ़ई और इस तरह के काम करने वाले जो व्यक्ति थे उनको हम श्रेणीबद्ध तरीके की संरचनाओं में रखते हैं। चाहे बड़ी हो, लोहार हो, चमार हो, ठीक है, चमार मतलब चमड़े का काम करने वाला, ठीक है, धातु कर्मी जो लोहे का काम करने वाला लोहार हो गया, सोनार हो गया, ठीक है। तो इस तरह के जो व्यक्ति थे उनको हमने श्रेणीबद्ध संरचना के अंदर में रखा। अगर मान लो यहाँ पे क्वेश्चन के अंदर में आपने श्रेणीबद्ध वाला मैंने समझाया, आपने श्रेणीबद्ध पढ़कर गए, पर क्वेश्चन के अंदर में जब आपके एग्जाम के अंदर में यहाँ पे गिल्ड आ जाए कि गिल्डों को समझाइए, तो भी आप यहाँ पे यही लिखोगे, गिल्डो आ जाए ना तो भी आप यहाँ पे यही आंसर लिखोगे, ठीक है, समझ में आता है। यहाँ पे कहा जाता है कि शहरीकरण के होने के उपरांत जब शहर के मतलब शहरीकरण की ओर जो वो समाज था वो विकसित होने लगा, शहरीकरण की ओर अग्रसर होने लगा, तो शहरीकरण के उपरांत क्या होता है कि जो व्यापारी और शिल्पकार सशक्त समुदाय थे वो नए नए तरीके से उभरने लगे। अब देखो समाज के अंदर मैं दिल्ली में रहता हूँ, दिल्ली के अंदर में प्लम्बर का काम करवाना है तो एक अलग व्यक्ति है वो आता है करने के लिए, बड़ी का काम करवाना है वो आता है करने के लिए। तो मतलब हर एक कार्य के लिए एक डोनेटेड पर्सन है, एक हर एक कार्य के लिए एक ऐसा प्रोफेशनल बंदा है जो उस कार्य को ही करता है, ठीक है। ये है दिल्ली के अंदर में। बट वहीं पर एक ग्रामीण व्यवस्था के अंदर में आज के समय में तो चीज़ें चेंज हो गई हैं, बट आज से कुछ समय पहले जाओगे तो हर एक कार्य के लिए ऐसा नहीं था कि किसी एक अलग पर्सन को बुलाया जाता था, सारा कार्य सभी व्यक्ति कर सकते थे, इस तरह की चीज़ें व्यवस्था देखी जाती थी। तो यहाँ पे ये भी माना जाता है कि जैसे शहरीकरण का शुरुआत होता है तो वहाँ से जो व्यापारी और शिल्पकार सशक्त समुदाय थे वो अलग अलग रूप में उभरने लगे, जिसके अंदर में शिल्पकार, बढ़ई, चमड़े का काम करने वाला, धातुकर्मी, ठीक है, सोनार, लोहार, ये सारे कुछ आ जाते हैं यहाँ पर, ये भी देखने के लिए मिलता है। टोटल जो व्यापारिक समुदाय था और शिल्पकार समुदाय था 18 गिल्डों में डिवाइडेड है, ठीक है, 18 गिल्ड देखने के लिए मिलता है। 18 गिल्ड कौन कौन से हैं इसका तो आपके बुक में ज़्यादा जिक्र नहीं किया गया है, पर नॉर्मली 18 गिल्ड देखने के लिए मिलते हैं, जिसमें क्या कर्म के आधार पर जो किस तरह का कार्य कर रहे हैं, कार्य के आधार पर, कार्य कांड के आधार के ऊपर में उनके नाम रखे गए थे। जो शिल्पकार, जो शिल्प का कार्य कर रहा था उसको शिल्पकार कहा गया, वहीं पर जो बढ़ई का काम कर रहा था, लकड़ का काम कर रहा था उसको बढ़ई कहा गया, चमड़े के काम करने वाले को चमड़े वाला बोला गया, ठीक है, और वहीं पे धातु का काम करने वाले को धातुकर्मी बोला गया, ठीक है। तो इस तरीके से गिल्ड के आधार पर संरचना दिखाई जाती है, ठीक है। गिल्ड ने जो व्यापारी समुदाय थे 18 गिल्डों के अंदर में बांटा गया, ठीक है। यहाँ पे आप देखोगे वाराणसी के निकट तक्ष जो निकट बढ़ी समुदाय था, ठीक है, गांव था, वहाँ पे शिल्पकारों के बेईमानी तत्वों का उल्लेख मिलता है, किस प्रकार से वो बेईमान करते थे, जैसे कि बेईमानी करते थे, ठीक है, चीटिंग करते थे, उसके बारे में भी यहाँ पे बताया जाता है, ठीक है। यहाँ पे भौगोलिक स्थिति के बारे में भी जिक्र मिलता है आपके रोमिला थापर के भी यहाँ पे आप कोट करके लिख सकते हो कि रोमिला थापर ने आ, किस तरह से बताया कि किस तरह का मत है रोमिला थापर का, इनको लेकर उन्होंने किस प्रकार से गिल्ड पद्धति जो बौद्धिक काल से चलता आ रहा है, मौर्य काल तक युग में बना रहा, बौद्धिक काल से मौर्य काल के युग तक बना रहा, उसके बारे में भी यहाँ पर बताया गया है, ठीक है, समझ में आता है। उदय हेतु जो गिल्ड पद्धति था उसके लिए यहाँ पे क्या मिलता है कि व्यवसाय स्थानीकरण संभव था, जहाँ पे जैसे जैसे उसका व्यवसाय बनने लगा कि आप ये काम करोगे तो आपका इसके अंदर में फ्यूचर व्यवसाय सिद्ध हुआ, ठीक है, व्यवसाय का अनुवांशिक चात्री चित्रण बनता चला गया। मतलब क्या, एक व्यक्ति मान लो बढ़ी का काम कर रहा है तो उसका माइंड में सेट हो गया हमारे माइंड में कि बढ़ी का काम कर रहा है, अगली बार से कभी जरूरत होगा तो इसी बंदे को बुलाएंगे, तो जिसके कारण से गिल्ड पद्धति हमें देखने के लिए मिलती है। टोटल चार स्टेप्स के अंदर में हम गिल्ड पद्धति को समझ पाते हैं, जैसे उस तरह के कार्य को आना, उस व्यक्ति द्वारा उस कार्य में लिप्त होना करना, ठीक है, और उसके द्वारा उसी कार्य से उस व्यक्ति की पहचान होना, तो ये गिल्ड पद्धति की पहचान मानी जा रही थी, ठीक है, समझ में आता है। मतलब एक अलग श्रेणी जो अलग श्रेणीबद्ध है, जैसे मैं टीचर हूँ, कोई प्रोफेसर है, कोई डॉक्टर है, कोई इंजीनियर है, जो इस तरह का श्रेणीबद्ध जो वर्क है ना वो गिल्ड पद्धति के अंदर में आते हैं, ठीक है, समझ में आता है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला जो हमारा क्वेश्चन है यहाँ पर, अगला क्वेश्चन कहता है सामंतवाद से संबंधित आलोचनात्मक परीक्षण कीजिए। अब देखो यहाँ पे जो सामंतवाद वाला क्वेश्चन है ना, मैंने आपको कई बार बोला है कि सामंतवाद वाला जो क्वेश्चन है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है, आप ये समझ के चलिए। आलोचनात्मक यहाँ पे वाद विवाद क्या है, उसके सामंतवाद संबंधित विवाद क्या है, उसके बारे में हमें डिस्कस करना है। सबसे पहले हम समझते हैं सामंतवाद होता क्या है, क्योंकि सामंतवाद का जो टॉपिक है वो बहुत ज़्यादा कंफ्यूजिंग है। अक्सर कई बार बच्चे कंफ्यूज होते हैं कि सामंतवाद कहते कैसे हैं, होता क्या है। तो सामंतवाद को इंग्लिश में हम फ्यूडलिज्म बोलते हैं, ठीक है, यहाँ पे हम इंग्लिश में फ्यूडलिज्म बोलते हैं, ठीक है। तो सामंतवाद को फ्यूडलिज्म बोलते हैं। फ्यूडलिज्म का मतलब क्या होता है कि जमीन का टुकड़ा, छोटा सा जमीन का टुकड़ा, भूमि का टुकड़ा। सामंतवाद के दो स्वरूपों में हम स्टडी करते हैं। एक होता है भारतीय स्वरूप के अंदर में, जहां पर हम इंडियन कौन पढ़ते हैं, और दूसरा होता है यूरोप के स्वरूप के अंदर में, जहां पे हम बाहर का यूरोप का स्ट्रक्चर पढ़ते हैं कि यूरोप में सामंतवाद किस प्रकार से विकसित हुआ था। दोनों स्वरूपों के अंदर में हम सामंतवाद पढ़ते हैं। दोनों का जो स्ट्रक्चर है ऑलमोस्ट सेम ही देखने के लिए मिलता है। आपको जब सामंतवाद का टॉपिक करते हो तो जो भी इतिहासकार है उसको जरूर कोट करें कि इस इतिहासकार के द्वारा ये चीज़ें बोली गई, जिससे जो आपका जो क्वेश्चन है उसके अंदर वजन पड़ेगा और वो क्वेश्चन आप इजीली अच्छे से समझा पाओगे। दूसरी चीज़ यहाँ पे सामंतवाद होता है क्या है, तो सामंतवाद के अंदर में क्या होता है कि किसी राजा के द्वारा अपने ज़मीन का एक टुकड़ा देना, किसी को दान में देना, किसी भी प्रकार से देना, और साथ में उसके कुछ शर्तों के साथ में उस पर कुछ अधिकार लागू करना सामंतवाद कहलाता है। मान के चलो आपकी बहुत बड़ी ज़मीन है, आप पूरे ज़मीन की देखभाल नहीं कर पा रहे हो, तो आपने बोला साइड का एक छोटा सा टुकड़ा आप ले लो और आप इसके अंदर में अधिकार है आपका, आप इसके ऊपर जो मर्जी कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं। आप टैक्स वसूलना चाहो तो टैक्स वसूल कर लो, ठीक है। आप यहाँ पे सैनिक रखकर आप किसी के ऊपर कुछ जोर आजमाइश करना है वो कर लो, ठीक है। तो आपने मुझे मेरे अधिकार में वो ज़मीन दे दिया।
तो उसके ऊपर में मैं किस तरह से रूल कर रहा हूँ। आपने शर्त क्या रखी कि अगर मुझे कभी ज़रूरत पड़ेगा पैसे का तो आप मुझे पैसे दे दोगे, टैक्स दे दोगे टैक्स के रूप में, या फिर मुझे कभी सेना की ज़रूरत पड़ी तो आपने मुझे कभी सेना दे दिया, कभी किसी भी चीज़ की ज़रूरत पड़ेगी तो आप मुझे उस ज़मीन में से दोगे, ठीक है, बदले में ये ज़मीन पर अधिकार आपका रहेगा, पर ज़मीन मेरी है, बस अधिकार आपका रहेगा। तो इस तरह की जो व्यवस्था थी वो सामंतवाद के अंदर में देखी जाती थी, ठीक है। सामंतवाद का पतन का सबसे बड़ा कारण मिलता है शहरीकरण। जो शहरीकरण, जब शहरीकरण का उदय होता है, नगरीकरण का उदय होता है, नगर की ओर विस्थापित होते हैं लोग, तो इसके कारण से यहाँ पे पतन का भी एक पूरा स्ट्रक्चर यहाँ पे डिक्लाइन मोड भी देखा जाता है सामंतवाद का। आते हैं हम अपने क्वेश्चन पे, वाद विवाद। हम यहाँ पे जब बात करते हैं कि वाद वाद विवाद क्या है सामंतवाद को लेकर, तो यहाँ पे सामंतवाद को लेकर कई सारे वाद विवाद हमें देखने के लिए मिलते हैं, जिसके अंदर में किस प्रकार से सामंतवाद की जो व्यवस्था था वो बटा हुआ था, धीरे धीरे किस प्रकार से राजा की पावर सामंतवाद के पास चलती जा रही थी वो देखा जाता, राजा किस तरह से कमजोर होता जा रहा था ये देखा जाता, एक शहर में कितने सारे पावर ऑफ पॉइंट्स बनते जा रहे थे वो देखा जा रहा था। तो ये सारे जो पॉइंट्स होते हैं ये सारे वाद विवाद के तौर पर जाने जाते हैं। यहाँ पे कई सारे दृष्टिकोण निकल कर आते हैं, जिसमें पहला तो आता है कि सामंती सामंतवादी प्रश्न के संबंधित वाद विवाद में सामंतवाद शब्द को समुचित प्रयोग के लिए उपयुक्त शब्दों का महत्वपूर्ण चयन नहीं है। मतलब अलग अलग तरीके से लोगों ने इसको प्रयुक्त किया कि किस तरह से सामंत जो है अच्छे तरीके से वर्क नहीं कर पा रहा था, क्या था, ठीक है। तो यहाँ पे कई सारे दृष्टिकोण निकल कर आते हैं अलग अलग इतिहासकारों के द्वारा, जिनका मानना था कि नहीं यहाँ पे कमी थी। यहाँ पे कुछ चीज़ों के बारे में आपको मैं बताऊँ तो जैसे तीसरे दृष्टिकोण के अंदर में कहा गया कि शहरी मौद्रिक अर्थव्यवस्था ग्रामीणकरण से हुआ, ठीक है। जो शहरीकरण का विकास हुआ उसका सबसे बड़ा सोर्स क्या था, ग्रामीणकरण को माना गया। गांव का आत्मनिर्भरता बनाने के लिए प्रशस्त हुआ मार्ग शहरीकरण की ओर जाता है और शहरीकरण का पतन का प्रारंभ जो सामंती व्यवस्था का चिन्ह के रूप में देखा गया। जैसे जैसे शहरीकरण का पतन होता चला गया, शहरीकरण की ओर विकसित होते चले गए, तो वहाँ पे सामंतवाद का पतन भी देखने के लिए मिलता है, ठीक है। अर्धदास व्यवस्था, जो अर्ध आधी तौर पे जो दास व्यवस्था थी वो भी सामंतवाद के अंदर में देखा जाता है। जबरन काम लेने या बेगार का काम लेना, बेगार मतलब क्या, फ्री फंड में काम लेना, बिना पैसे के काम लेना, ये भी सामंत व्यवस्था के अंदर में देखी जाती थी। राजस्व की दरें जो थी अत्यधिक वृद्धि की जाती थी। अब जैसे राजा ने बोला कि मुझे दो रुपये टैक्स दो, तो सामंत वाले ने क्या किया, आगे पाँच रुपये टैक्स वसूल किया, पाँच रुपये में से राजा को दो रुपये दिया और खुद तीन रुपये रख लिया। तो इस तरह की जो व्यवस्था थी उसके कारण से यहाँ पर सामंतवाद कमजोर होता है और यहीं पर वाद विवाद सामंतवाद के ऊपर पे शुरू होता है, ठीक है। तो इस तरह से बहुत सारे दृष्टिकोण यहाँ पे आपके निकल कर आते हैं कि सामंतवाद से रिलेटेड कि किस प्रकार से सामंतवाद यहाँ पे फंसता जा रहा था, किस तरह से यहाँ पे प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा था। तो आप इसको बता सकते हो अच्छे से, यहाँ पे इजी क्वेश्चन है, इसको डिफाइन कर सकते हो। जो आपका क्वेश्चन नंबर फिफ्थ है, यहाँ पे टिप्पणी लिखना इजीली आप लिख सकते हो, ठीक है। टिप्पणी वाले क्वेश्चन को अवॉइड करते हैं और छठे तो अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स के लिए। यहाँ पे जो क्वेश्चन नंबर सिक्स है, यहाँ पे क्वेश्चन नंबर सिक्स कहता है बलूतेदार कौन थे, बलूतेदार किसे कहा जाता है, उनके प्रदत्त सेवाओं के प्रकार का विश्लेषण कीजिए और उन्हें प्रदान किए जाने वाले सार्मिक जो परिश्रमिक पैटर्न की चर्चा कीजिए। यहाँ पे दो क्वेश्चन बनकर आते हैं, ये मेनली तो यहाँ पे तीन क्वेश्चन दिख रहे हैं मुझे, बट दो क्वेश्चन फिर भी हम मान के चलते हैं कि बलूतेदार कौन थे। पहले तो आप ये डिफाइन कर लीजिए और उसके बाद में उनको जो श्रमिक पैटर्न जो था, परिश्रमिक पैटर्न, वो किस प्रकार का था, ये आ जाता है। देखो बलूतेदार क्या थे ना, एक तरह से ग्रामीण कारीगर थे जो गाँव के अंदर में रहने वाले, जो भी मैंने बताया था ना गिल्ड पद्धति कि एक शहर या फिर एक गांव के अंदर में किस प्रकार का व्यवस्था है, किस प्रकार का पैटर्न बना हुआ है कि ये लोहारे, सोनारे, चमार है, ठीक है। तो वो जो पद्धति थी उसी प्रकार की पद्धति को बलूतेदार पद्धति के तौर पर भी जाना जाता है। एकदम सिमिलर पद्धति इस तरह से आप याद कर सकते हो। जैसे मान लो ग्राम के जो मुख्य सेवक थे जिसको हम कारीगर बोलते थे, ठीक है, ये दक्कन समाज के प्रमुख भाग के अंदर में आते थे, ठीक है। बलूतेदार क्या क्या होता था, एक निर्णायक बलूतेदार क्या होता था कि मतलब उसके अंदर में किस तरह के चीज़ें हैं गांव के अंदर में, जैसे आ, आप कैसे मैं समझाऊं आपको, आप इस तरह समझिए, जैसे बलूतेदार क्या है कि किस तरह का कार्य कर रहा है कौन व्यक्ति, बढ़ई, लुहार, कुम्हार, नाई, धोबी, ज्योतिषी, चमार, रस्सी बुनने वाला, हिंदू मंदिर का देखभाल करने वाला, ये सारे क्या अलग अलग बलूतेदार के तौर पे जाने जाते थे। मेनली जो बलूतेदार का आप देखोगे, बलूतेदार की तीन श्रेणियां थी, तो इन श्रेणियों को कास या ओला कहा जाता था। जो बलूतेदार की श्रेणियां होती थी, इसको मैंने बहुत अच्छे से आपको समझा रखा है चैप्टर के अंदर में, और क्वेश्चन वाली जो वीडियो है लास्ट फाइव ईयर की उसके अंदर में समझा रखा है, तो उसको भी जरूर देखें जिससे आपको समझ में आए। देखो वापस हम स्टार्ट करते हैं। बलूतेदार की जो पूरी व्यवस्था थी, आप जब उसको देखते हो तो बलूतेदार क्या होता था, गांव का जो भी निर्णायक भूमिका होती थी, मतलब एक गांव के अंदर में जो भी कुछ भी निर्णायक भूमिका होती थी तो उसके अंदर में इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते थे। जिसके अंदर में तालबंद, जैसे तालेबंद मतलब क्या होता है, बजट, गांव का बजट पेश करना, भूमि जोत की सूची रखना, गांव का राजस्व जो कितना पैसा आ रहा है कितना जा रहा है, ठीक है, बजट अनुदान करना, गांव के खर्चे का देखभाल करना, इन सब चीज़ों के अंदर में बलूतेदार का बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल रहता था। जो बलूतेदार की श्रेणियां होते हैं उसे कास या ओला कहा जाता है, कास या फिर ओला, कास या ओला के नाम से जाना जाता है। इसके अंदर में सबसे पहले बात करोगे तो यहाँ पे सबसे पहले आता है थोराली कास आता है। थोराली कास के अंदर में आता है सूतर, बढ़ई, लुहार, महार और मांग, ये करके चार आते हैं थोराली कास के अंदर में। यहाँ पे आता है मथाली कास, यहाँ पे तीन तरह के कास होते हैं। मथाली कास के अंदर में आता है कुम्हार, चमार, परती, परती मतलब धोबी और नाई, ये आ जाता है यहाँ पे चार, ठीक है। उसके बाद में आता है ढकेली कास आता है। ढकेली कास में आता है भाट, मुलाना, गुआर, अकोली। मुलाना मतलब क्या होता है, मंदिर का पुजारी या मस्जिद का पुजारी, ठीक है। कोली मतलब होता है पानी भरने वाले। तो इस तरह से करके चार यहाँ पे आ जाते हैं। मुलाना मतलब मंदिर का, वो मस्जिद का पुजारी, और गुवारा मतलब होता है मंदिर का पुजारी। तो यहाँ पे चार इस तरह से बढ़ के चले जाते हैं। मतलब एक गांव के अंदर में किस तरह की व्यवस्था थी, किस तरह के लोग रहते थे, इसके बारे में यहाँ पे हम डिस्कशन करते हैं और इसी को हम यहाँ पे बलूतेदार कहते हैं, ठीक है। बलूतेदार मतलब क्या है, एक गाँव का इस तरह की व्यवस्था जिसके अंदर में लोगों को अलग अलग स्ट्रक्चर में बांटा गया, अलग अलग कास्ट में बांटा गया, कास्ट या फिर ओला में बांटा गया, उसको हम बलूतेदार के तौर पर जानते हैं। इनकी सम्मिलित सूची अगर देखोगे तो यहाँ पे कौन कौन से आते हैं, तो बढ़ी, लोहार, कुम्हार, नाई, धोबी, जोशी, चम, चम, चम्रकार, रस्सी बुनने वाला, हिंदू मंदिर की देखभाल करने वाला, महार, ठीक है, सुनार, चारण, मस्जिद की देखभाल करने वाला भार वाहक, इस तरह करके पूरा जो है ना यहाँ पे पूरा हम बलुतेदार की व्यवस्था को पढ़ते हैं। उन्हें दिए जाने वाला जो श्रमिक पैटर्न होता था किस प्रकार से दिया जाता था, तो अलग-अलग व्यक्तियों का अलग-अलग तरीके से दिया जाता था। जैसे फॉर एग्जांपल यहाँ पे हम मान के चलते हैं कि किसी एक का बात करते हैं तो जैसे कई जगह होता था कि कुम्हार आया, मान लो चमार आया, चमार ने जूता सिला या कोई कुछ तरह का कार्य किया तो उसके बदले में उसको क्या दिया जाता था, अनाज दिया जाता था, क्योंकि उसका मेन कार्य वही है। तो वो अगर उसने किया उसके बदले में हम कुछ ऐसा दे उसको जिससे उसका कोई बेनिफिट ना हो तो फ़ायदा नहीं होता था। तो नॉर्मली उसका पर्पज़ क्या होता था कि अगर मैं जूता सिल रहा हूँ उस टाइम पीरियड के अंदर में तो मुझे अनाज मिलेगा जिससे मैं खाना खा पाऊँगा, अपने बच्चों को खिला पाऊँगा, तो उसके कारण से उसको अनाज दिया जाता था। ठीक है, समझ में आता है। तो इस तरह की व्यवस्था चलती थी, श्रमिक पैटर्न इसका कुछ इस प्रकार से रहता था। ठीक है, आपके बुक के अंदर में बहुत अच्छे से डिफाइन कर रखा है और जो आपका क्वेश्चन पेपर की मैंने लास्ट फाइव ईयर की वीडियोस बनाया था उसके अंदर में भी इसको बहुत अच्छे तरीके से बता रखा है। चलिए हम क्वेश्चन नंबर सेवन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन के अंदर हम बात करते हैं कि क्या आप इस बात से सहमत हैं कि अठारहवीं शताब्दी के विकास की शताब्दी और समृद्धि की शताब्दी के तौर पे जाना जाता है अठारहवीं शताब्दी को। अब देखो, जब हम बात करते हैं कि अठारहवीं शताब्दी को किस तरह से विकास और आ, मतलब समृद्धि की शताब्दी कही जाती है, तो यहाँ पे आर्थिक जीवन में निरंतरता थी इस टाइम पर। ठीक है, जो आर्थिक जीवन चल रहा था उसके अंदर में निरंतरता निरंतरता देखने के लिए मिलती है। ठीक है, हम ग्रो कर रहे होते हैं, धीरे धीरे आगे विकास कर रहे होते हैं, कई सारे युद्ध भी होते हैं, बट उसके अंदर में एंड ऑफ द रिजल्ट हमें ये मिलता है कि चलो लाइफ चल रही है, निरंतरता वहाँ पे देखने के लिए मिलती है, लाइफ रुकती नहीं है। इस टॉपिक के ऊपर में कई सारे इतिहासकार की टिप्पणी भी आती है, कई सारे बुक्स का भी यहाँ पे सोर्स के तौर पर यूज़ किया जाता है, जिसके अंदर में आता है सतीश चंद्र रे, जो एटीन सेंचुरी इन इंडिया करके एक बुक लिखते हैं, जिसके बुक का नाम होता है its economic and the role of the Marathas and the Jats, the Jat and Sikhs, ऐसा करके पूरा इनका बुक का नाम होता है कि अलग अलग व्यक्तियों का क्या रोल है भारत के इकोनॉमिक के अंदर में। ठीक है, ये यहाँ पे पहली बुक आ जाती है। आंद्रे विक हो जाते हैं दूसरे यहाँ पे, तीसरे हो जाते हैं मुजफ्फर आलम। ठीक है, तो इस तरह करके कई सारे इतिहासकार का भी जिक्र यहाँ पे करने किया गया है। साथ साथ में आप देखोगे तो आर्थिक विकास की निरंतरता किस प्रकार से थी, किस प्रकार से आर्थिक विकास हो रहा था उसके बारे में जिक्र किया जाता है। और शहरी केंद्रों के विकास में जो कृषि व्यवस्था था, कृषि का विस्तार के प्रमाण थे, उसको भी देखने के लिए मिलता है। यहाँ पे साथ साथ हमें ये देखने के लिए मिलता है कि सूती वस्त्र उद्योग जो था, सूती वस्त्र उद्योग था, वो भी यहाँ पर विकास कर रहा था, वो भी ग्रो कर रहा था, विस्तार हो रहा था। नए व्यापारिक मार्ग खुल रहे थे, जो व्यापार के नए मार्ग थे वो भी यहाँ पर हमें विकास करते हुए दिखते हैं, खुलते हुए दिखते हैं। ठीक है, यहाँ पे बी आर ग्रोवर करके थे, उनका अध्ययन आप करते हो तो अठारहवीं शताब्दी के अंदर में एकत्रित एकत्रित बाजार व्यवस्था देखने के लिए मिलता है, मतलब इकट्ठा एक बाजार व्यवस्था हमें देखने के लिए मिलता है, एकत्रित बाजार व्यवस्था। ठेके पर राजस्व, ठीक है, इजारा देने की प्रक्रिया स्टार्ट हो चुकी थी। ठीक है, जिसके पतन के कारण से ये भी माना जाता है कि सुदृढ़ीकरण व्यवस्था स्टार्ट होती है, मतलब पूरी तरह से सही तरीके से एक व्यवस्था चलाई जाती है।
ठीक है, राजस्थान की, राजस्थान में भी 1760 में पूर्व पतन का कोई चिन्ह नहीं मिलता है। ठीक है, ऐसा नहीं था कि पहले ही पतन हो गया, उसके धीरे धीरे यहाँ पे चीज़ें चेंजेस आते हुए देखते हैं। अठारहवीं शताब्दी के अंदर बदलते पंजाब का पुनरुत्थान हुआ, किस तरह से चेंजेस आ रहा था पंजाब के अंदर में वो भी हमें देखने के लिए मिलता है। नए बाजार का किस तरह से फल फूल रहा था वो भी हमें देखने के लिए मिलता है। राजस्व व्यवस्था किस प्रकार की थी, साम्राज्य की राजस्व जमादारी, ठीक है, जमादारी में बहुत महत्वपूर्ण योगदान नहीं था, ये भी हमें देखने के लिए मिलता है। जो मतलब साम्राज्य की जो राजस्व व्यवस्था था उतना ज़्यादा योगदान नहीं था एक अर्थव्यवस्था के अंदर में, ये भी हमें काउंट करने के लिए मिल जाता है। But end of the result हमें ये समझ में आता है कि जो उस समय की व्यवस्था थी, अर्थव्यवस्था थी, या जो विकास का स्वरूप था वो निरंतरता था, वो बढ़ता जा रहा था, नए नए चीज़ें इंट्रोड्यूस हो रहे थे उस टाइम पीरियड के हिसाब से, तो वो आगे ग्रो कर रहा था। ठीक है, समझ में आता है। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर एट, जहाँ पे हम बात करते हैं सामाजिक सुधार के बारे में। सामाजिक सुधार आंदोलन और उनके आयामों के बारे में पहलुओं की चर्चा करते हैं, जिनके अंदर में महिलाओं के संबंधित जो प्रश्न है वो किया जाता है और महिलाओं के राजनीतिक पटल पर आगे क्यों लाया गया, कैसे आया गया, उसके बारे में यहाँ पे जिक्र आता है। मतलब मेनली एक क्वेश्चन बनता है कि महिलाओं के राजनीतिक पटल पर आगे लाए क्यों लाए गए, क्या लाए गए, उसके बारे में यहाँ पे बनता है। तो यहाँ पे जब आप बात करते हो कि समाज सुधार आंदोलनों के बारे में कि किस प्रकार से समाज के अंदर में सुधार के आंदोलन चलाए गए, अलग अलग आयाम को लाया गया सामने में, महिलाओं संबंधित जो पर्सन थे उसको किया गया। मतलब कि सोसाइटी के अंदर में आप देखोगे तो महिलाएं जो थी स्टार्टिंग से दबी दबी थी, ठीक है, उनके ऊपर ज़्यादा राइट्स नहीं थे, उनको ज़्यादा राइट्स नहीं दिए गए, उनके ऊपर ज़्यादा बोला नहीं गया, उनके ऊपर ज़्यादा लिखा नहीं गया। बट जब सामाजिक सुधार आंदोलन जैसी चीज़ें होती तो वहाँ पर महिलाओं के ऊपर प्रश्न उठाए जाते हैं कि क्यों नहीं था ऐसा, चीज़ें क्यों हो रही थी, तो वहाँ पर भी उनका भी रोल देखने के लिए मिलता है। और आप जैसे उन्नीस सौ सैंतालीस के आंदोलन को देखोगे या भारत के आज़ादी के जो भी आंदोलन थे तो वहाँ पे भी देखोगे तो कहीं ना कहीं महिलाओं का स्वरूप, वहाँ पे महिलाओं का रोल देखने के लिए मिल जाता है। और कई सारी जो महिलाएं थी एक्टिव रूप से उसमें पार्टिसिपेट करती हैं, चाहे आप पंडित रमाबाई के बारे में बात कर लो, ठीक है, या फिर और भी जो कई सारे महिलाएं थे उनके बारे में बात करो तो आपको यहाँ पे कई सारे महिलाओं का यहाँ पे दिख जाता है। या फिर रमाबाई रानाडे के बारे में बात कर लो, पंडित रमाबाई के बारे में बात कर लो, ठीक है, तो बहुत सारी महिलाएं थी जिनका यहाँ पे डायरेक्टली इनडायरेक्टली यहाँ पे रोल दिखता है और किस तरह से वो आंदोलनों में पार्टिसिपेट करती है, किस तरह से महिलाओं के लिए जो आवाज़ उठाती है वो यहाँ पे हमें समझ में आता है। ठीक है, समझ में आता है। तो ये आप यहाँ पे डिफाइन कर सकते हो। राजनीतिक पटल पर आगे कैसे लाए गए तो इसके बारे में हम बात करते हैं। तो जैसे मेन रीज़न क्या था कि जब ये पूरा स्वतंत्रता संग्राम चल रहा था तो कई जगह पे क्या होता था, पुरुषों के अंदर में धैर्य नहीं था, पेशेंस नहीं होती थी, पेशेंस की कमी होती थी, धैर्य की कमी होती थी, जिसके कारण से अहिंसा आंदोलन के अंदर में भी हिंसा हो जाता था। तो वहाँ पर महिलाओं को सामने लाया गया जिनके बेसिस पे वो आंदोलन को सफल बनाने की कोशिश की गई। साथ साथ में ये भी रहता था जब पुरुष जेल में होते थे, जेल चले गए किसी कारण से या किसी कारण से क्या मतलब आंदोलन कर रहे थे, पुलिस पकड़ के लेके चली गई, तो उसके बाद जो मोर्चा होता था महिलाओं के हाथ में आ जाता था, महिलाएं वो मोर्चा संभालती थी। वहीं पर महिलाओं के अधिकार की जब हम बात करते हैं अधिकार को लेकर, तो उन्होंने आवाज़ उठाया, ठीक है, वन रक्षा के लिए भी उन्होंने आवाज़ उठाया, चाहे आप पेड़ बचाओ आंदोलन देख लो, चिपको आंदोलन देख लो, वहाँ पे महिलाओं का कहीं ना कहीं रोल था। तो ये भी आपको इम्पैक्ट यहाँ पे देखने के लिए मिलता है। तो आप यहाँ पे बता सकते हो कि राजनीतिक पटल पर महिलाएं किस तरह से आगे आ रही थी, किस प्रकार से वर्क कर रही थी, वो भी यहाँ पे आप बता सकते हो। क्वेश्चन नंबर नाइन की हम बात करते हैं।
क्वेश्चन नंबर नाइन जो हमारा एंड को लास्ट क्वेश्चन है, इसके अंदर में हम बात करते हैं कि औपनिवेशिक काल में देशज पूंजीपति का विकास की संक्षिप्त चर्चा कीजिए। जो देश के पूंजीपति वर्ग था वो किस तरह से विकास कर रहा था, किस तरह से ग्रो किया, किस प्रकार से भागीदारी रही देश के अंदर में, उसके बारे में बात करने वाले। देश मतलब क्या, देश का पूंजीपति, और औपनिवेशिक काल मतलब क्या, उस टाइम पीरियड की बात करें जब हम उस समय गुलाम थे अंग्रेजों के। देखो भारत के अंदर में जब औपनिवेशिक काल चल रहा था तो बहुत सारे उद्योगपति थे जो देशज पूंजीपति के तौर पे जाने गए, ठीक है। उन्होंने भारत के भागीदारी के अंदर में बहुत बड़ा रोल प्ले किया। किस तरह से उस टाइम पीरियड में जो अंग्रेजी व्यवस्था थी वो किस प्रकार के रूल रेगुलेशंस लेकर आ रखी थी, अपने हितों के लिए कैसे कार्य कर रही थी, उन सभी को देखते हुए फिर भी वो देशज पूंजीपति के तौर पर जाने गए, उन्होंने देश के अंदर में कार्य किया। और सबसे बड़ा अगर एग्जाम्पल लेके चलोगे तो मैं कुछ समय पहले एक वेब सीरीज देख रहा था, रॉकेट जो वेब सीरीज़ का नाम है, जिसके अंदर में होमी जहांगीर भाभा, ठीक है, और सारा भाई जो थे पूरा उसके बारे में जिक्र किया गया, दोनों साइंटिस्ट के बारे में जिक्र किया गया कि किस तरह से रॉकेट इंडिया का छोड़ा गया, परमाणु मिसाइल्स का टेस्ट कैसे किया गया, परमाणु का परीक्षण कैसे किया गया, इसके बारे में बताया गया। तो उस टाइम पीरियड के अंदर में भी जो इंडस्ट्रीज थे, पूरा एक जो अंग्रेजी काल चल रहा था, तो किस प्रकार से जो टाटा इंडस्ट्री थी वो उभर कर आती है, सामने आगे रखती है देश के और आगे बढ़ाने की कोशिश करती है, अंग्रेजों के साथ साथ में व्यापार करती है। यहाँ पे देश पूंजीपति का विकास की अगर बात करोगे, जो नीतियाँ बनाई जा रही थी अंग्रेजों सरकार के थ्रू, तो वो कहीं ना कहीं उनके प्रति, अंग्रेजों के प्रति झुकाव ज़्यादा रखती थी। जो भारतीय लोग थे या देशज पूंजीपति थे उनके प्रति झुकाव नहीं होती थी, उतनी फ्रेंडली नीतियाँ नहीं होती थी, तो ये भी देखने के लिए मिलता था, ठीक है, समझ में आता है। तो दोस्तों इस तरीके से आप M A history M H I zero six का यहाँ पे ये वाला क्वेश्चन हम एंड करते हैं, ठीक है। आई होप सो आपको ये सारे क्वेश्चन समझ में आए होंगे। अगर कोई क्वेश्चन नहीं समझ में आ रहा है तो यहाँ पे मैं सजेस्ट करूँगा कि एक बार आप मुझसे कॉन्टैक्ट कर लें, मैं आपको डायरेक्टली भी आपको कॉल करके मैसेज करके आप जैसे चाहोगे मैं उसे समझा दूंगा। एंड uh, अगर आप व्हाट्सअप ग्रुप को ज्वाइन करना चाहते हो कमेंट कीजिए, मैं आपको वहाँ पे व्हाट्सअप ग्रुप का लिंक दे दूँगा, वहाँ से आप ज्वाइन कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें, अपने दोस्तों तक पहुँचाएं। Exam आ रहा है, Exam की तैयारी अच्छे से करें। एंड लास्ट चीज़ मैं यही बोलूँगा कि अगर आप अपने Exam की अच्छे से तैयारी करना चाहते हैं तो The E Nub की वीडियोस को जरूर देखें, लास्ट फाइव ईयर की क्वेश्चन पेपर की वीडियोस जरूर देखें, उससे आपको बहुत ज़्यादा हेल्प मिलने वाली है आपके Exam के अंदर में। तो फ्रेंड्स यहाँ पे मैं वीडियो को एंड करूँगा। Thank you so much for watching me, thank you so much for listening me, bye bye, take care, all the best.